कुजरात वडोधर लो टाटा एर्बस एरक्राफ्ट एसेंबलिंग प्लान्ट को सेंकुस्ताफन जर्गिमतों दे या कारिकमलो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी पालगुनर लाइव लोचोंता हम दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं मुझे पुरा विश्वास है कि भविश्य में इस एरकाफ्रेक्टरी में बने बिमान दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट किये जाएंगे फ्रेंट प्रसित्य स्पेनिश कवी अन्तोनियो मचादो ने लिखा था ट्राइवेलर देरी नो पांथ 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 इसमेड़ बाइव वोकिंग इसका भाव यही है कि लक्स तक पहुतें के लिए जैसे ही हम पहला कदम उठाते हैं रास्ते अपने आप बनते चले जाते हैं आज आप देखिए भारत में डिफेंस मैनिफेक्टरिंग एकोसिस्टीम नहीं उचाई या छू रहा है दस साल पहले अगर हमने ठोस कदम नहीं उठाय होते तो आज इस मंजिल पर पहुँचना असंभव ही था तब तो कोई ये कल्पुना भी नहीं कर पाता था कि भारत में इतने बड़े पैमाने पर डिफेंस मैनिफेक्टरिंग हो सकती है उस समय की प्राइवरिटी और पहचांग दोनों इप्पोर्ट की ही थी लेकिन हमने नए रास्ते पर चलना तै किया अपने लिए नए लक्ष तै किये और आज इसका नतीजा हम सब के आँखों के सामने है साथियों किसी भी पॉसिबिलिटी को प्रास्परिटी में बदलने के लिए राइट प्लान और राइट पार्टनर्शिप जरूरी है भारत का डिफेंस सेक्टर का काया कल्प राइट प्लान और राइट पार्टनर्शिप का उधारा है बीते दसक में देश ने ऐसे अनेक फैसले लिये जिससे भारत में एक वाइब्रेंट डिफेंस इंड़स्ट्री का विकास हुआ हमने डिफेंस मैनिफेक्टिरिंग में प्राइबेट सेक्टर की भागीदारी को विस्तार दिया पब्लिक सेक्टर को एफिशन बनाया ओर्डिनन्स फैक्टरीज को साथ बड़ी कमपनियों में बदला डियाडियो और हल को शसक्त किया यूपी और तमिल लाड़ु में दो बड़े डिफेंस कोरिडोर बनाये ऐसे अनेक निर्णव ने डिफेंस सेक्टर को नई उर्जा से भर दिया आइडेक्स यानि इनोवेशन फर डिफेंस एक्सलन्स जैसी स्कीमों ने स्टार्ट अप्स को गती दी बीते पांच-छे सालों में ही भारत में करीब एक हजार नए डिफेंस स्टार्ट अप बने हैं बीते दस वर्थों में भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट तीस गुना बड़ा है आज हम दुनिया के सो से अधिक देशों को डिफेंस एक्विप्मेंट एक्सपोर्ट कर रहे हैं साथियों आज हम भारत में स्कील्स और जॉब क्रियेशन पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं एरबस और टाटा के इस फेक्टरी से भी भारत में हजारों रोजगार का निर्मान होगा